हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं Hatsun Agro Product Ltd से। ग्यारह सौ बीस रुपए का ये स्टॉक है और लगभग आज बारह परसेंट के आसपास की इसमें तेजी होती हुई नजर आई है। ओके, और शेयर क्या कहता हुआ नजर आ रहा है, फाइनेंशियल्स क्या है, बिजनेस मॉडल क्या है, साथ में अगर हम बात करें टेक्निकल क्या कह रहा है, ठीक है, क्या लेना चाहिए क्या बेचना चाहिए, वो आपको लास्ट तक थोड़ा सा समझ में आ जाएगा। तो इस चीज को याद रखिए, वीडियो में आगे बढ़ेंगे, जानेंगे। और उससे पहले रिक्वेस्ट है कि बाइंग सेलिंग की बिल्कुल भी रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखने पे फोकस करना है और चीज़ों को कैसे सीख सकते हो, सीख सकते हो वीडियोस के थ्रू। यहाँ पर जाइए, एक एक करके वीडियोस को जाके देखिए हमारे चैनल पे, आपको बहुत सारी वीडियोस मिलेगी और सीखने को मिलेगा। सबसे मेन चीज़ है सीखना, क्योंकि मैं सिखाने पे ज़्यादा फोकस करता हूँ और आठ मिनट की वीडियो में ज़्यादा कुछ यहाँ पर सिखाने को मिल नहीं सकता। तो इसलिए क्या है, इसलिए आप हमारे यहाँ पर कोर्स को double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven दो नंबरों को सेव करके बेसिक्स टू एडवांस हमारा एक कोर्स कर सकते हैं, है ना, जहाँ पर हम टेक्निकल, फंडामेंटल और risk management, risk reward ratio और बहुत सारी चीज़ें से रिलेटेड बातें करते हैं। कोर्स कंप्लीट करते ही साथ, है ना, स्विंग, यहाँ पर इन्वेस्टमेंट और साथ में हम बात करें मिड टर्म इन्वेस्टमेंट और फ्यूचर ऑप्शन, बहुत सारी चीज़ें करनी यहाँ पर आ, आपको आ जाएगी। बस करना क्या है कि कोर्स के बाद छः महीने से एक साल का आपको सिंपली सीखने पे ध्यान देना है। एक बार सीख गए तो उसके बाद सब कुछ आसान होता हुआ नजर आएगा। पच्चीस हजार का कोर्स है, थ्री मंथ्स की hand holding strategy use in stock market, online notes और कोर्स कंप्लीट होते साथ मैं आपको बता चुका हूँ छह महीने से एक साल का बस केवल जो सिखाया जाएगा उस पर काम करना है, उसके बाद समझ में आपको खुद आ जाएगा। बाकी हम बात करें साथ में काम भी करना है तो इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करके आप हमारे साथ काम भी कर सकते हैं। बात करते हैं Hatsun Agro Product Ltd की, तो आपको समझ में आएगा has been in a business of five decades, है ना, पांच सालों से, पांच, पचास साल से इस पर्टिकुलर बिजनेस में and achieve the position of the largest private sector in dairy sector, manufacturing and marketing milk and milk product, ice cream. तो यहाँ पर ये कंपनी क्या है, ये कंपनी आपका आइसक्रीम और मिल्क और मिल्क से रिलेटेड जितने भी प्रोडक्ट है ना, उसमें ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। यहाँ पर देखिए वो has been in the dairy business, लगभग इस डेयरी बिजनेस में तीस साल हो गए हैं and its journey began in with Arun ice cream. Arun ice cream के नाम से इनका यहाँ पर प्रोडक्ट्स आते हुए दिखाई देते हैं। तो आप क्या कर सकते हो, एक बार इनकी वेबसाइट पे विजिट कर सकते हो। आपको इनकी वेबसाइट पे विजिट करोगे तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा कि यहाँ पर कंपनी क्या करती हुई दिखाई देती है। यहाँ देखिए nine point five five lakh farmers यहाँ पर एनरोल है, है ना, बारह बारह हज़ार नौ सौ प्लस यहाँ पर हेडसन मिल्क बैंक है। यहाँ पर देखिए over thirty nine lakhs litre of milk produce procured every every day, लगभग इतना लाख लीटर यहाँ पर दूध प्रोक्योर किया जाता है। और अरुण आइसक्रीम के नाम से इनके क्या है, यहाँ पर इनके यहाँ पर आइसक्रीम आती हुई दिखाई देती है, इनके प्रोडक्ट्स आते हुए दिखाई देते हैं। तो यहाँ पर जाके इनके बिजनेस मॉडल, मिल्क प्रोक्योरमेंट और प्रोसेसिंग, ये सब चीज़ों से रिलेटेड जाके देख लीजिए। अच्छा खासा बिजनेस मॉडल है। और गर्मी चल रही है, गर्मी में आइसक्रीम और मिल्क और ये सब चीज़ का कंजप्शन ज़्यादा होता है, दूध दही का, तो इसलिए क्या है ऐसे शेयर यहाँ पर यहाँ पर अच्छा खासा काम करते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो इसलिए थोड़ा सा आप यहाँ पर ध्यान दे सकते हो और आपको यहाँ पर चीज़ें समझ में आती हुई दिखाई देगी। तो थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और जानते हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले चार, यहाँ पर ये कंपनी चौबीस हजार करोड़ की कंपनी है, मिड कैप है। जब मिड कैप की बात करूँ तो हमेशा याद रखिएगा रिस्क भी साथ में इन्वॉल्व होता है। क्यों? क्योंकि जब चीज़ें भागती है ना मिड कैप, तो आपको पता चलेगा कि कुछ एक, एक दो रुपये वाला स्टॉक चौदह सौ रुपये तक भागा है, है ना, over a period of time यहाँ पर जरूर लिया है। बट जब गिरता है ना तो उसी तरीके से गिरता भी है कि यहाँ पर चौदह सौ रुपये वाला स्टॉक कब कब में आठ सौ रुपये और सात सौ रुपये पे आ गया था, वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर थोड़ा फाइनेंशियल्स में जाएंगे तो आपको समझ में आएगा कि नाइन्टी थ्री का पी है, जहाँ पर इंडस्ट्री का पी थर्टी सिक्स का है, तो इसका मतलब क्या है, बहुत ज़्यादा पी है, ठीक है ना। मैं हमेशा कहता हूँ पी को देखने की ज़रूरत नहीं है, बट स्टिल मैं हमेशा ये भी कहता हूँ कि जब छोट जब ज़्यादा पी हो जाए ना तो थोड़ा सा कभी ना कभी आपको रुकना चाहिए, थमना चाहिए, अपनी स्टॉक्स का एनालाइज करना चाहिए, क्योंकि छोटे पी से बड़े पी बढ़ेगा ना तब जाके यहाँ पर पैसे बनेंगे, बट बड़े पी से और ज़्यादा पी का बड़ा होना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान देना। इसलिए पी को देखना जरूरी नहीं है, बट पी देखना भी बहुत जरूरी है। P R O C R O E की बात करें तो ठीक ठाक नजर आता है, इतना अच्छा खासा नहीं है, ठीक है। और डेट की बात करें एक सौ बहत्तर परसेंट का कंपनी के ऊपर डेट भी है, एक की फेस वैल्यू है, छोटा मोटा डिविडेंड भी कंपनी यहाँ पर दे, देती हुई नजर आती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अरुण आइसक्रीम बार, ये सर यहाँ पर आप देख सकते हैं इस पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं तो आपको समझ में आएगा। But long term chart pattern क्या बता रहा है, लॉन्ग टर्म चार्ट पैटर्न बता रहा है कि शेयर काफ़ी अच्छा है, है ना, काफ़ी अच्छे पैसे लोगों ने यहाँ पर बनाए भी है। यहाँ पर बात करते हैं ईयरली परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बीच बीच में ऊपर नीचे होता रहता है, क्योंकि देखिए जब गर्मी आती है तो गर्मी से कुछ टाइम पहले ये शेयर चलने शुरू हो जाते हैं और फिर उसके बाद जैसी सर्दी आती है तो आइसक्रीम आइसक्रीम तो कौन खाएगा, तो फिर वहाँ पर थोड़ी सी सेल्स में प्रॉब्लम आ जाती है। जैसे यहाँ देखिए मार्च की सेल्स, क्योंकि दिसंबर में के जो पूरा क्वार्टर था वो क्या था, यहाँ पर ठंडा था, सॉरी ठंड थी, तो इस वजह से आइसक्रीम का ज़्यादा सेल नहीं हुई, है ना। तो उस चीज़ को आपको क्या है समझना है। तो यहाँ पर देखिए कंपनी यहाँ पर अच्छा खासा इस ईयरली बेस पे आप देखोगे क्वार्टरली सेल्स बढ़ी है, ठीक है। साथ में यहाँ पर कंपनी का एक्सपेंस भी बढ़ा है, बट यहाँ पर आप देखिए ईयरली क्वार्टरली दोनों बेस पे net operating profit as well as यहाँ पर आप देखोगे तो नेट प्रॉफिट भी अच्छा खासा है। और यहाँ पर देखिए मार्जिन, कंपनी के मार्जिन भी बढ़ते हुए नजर आते हैं, ऑपरेटिंग प्रॉफिट यहाँ पर अच्छा खासा दिखाई देते हैं, तो सब कुछ अच्छा यहाँ पर है। ईयरली बेस पर परफॉर्मेंस देखिए, कंपनी ईयरली बेस पे धीरे धीरे करके अच्छा खासा परफॉर्म करती हुई नजर आ रही है। पैंतालीस करोड़ से लगभग ढाई सौ करोड़ का प्रॉफिट पे आ गई है। और रिजर्व्स की बात करें पंद्रह सौ करोड़ के रिजर्व्स हो गए। बोरोइंग कंपनी के ऊपर है, है ना, जैसा कि मैंने बताया था।
कि 1.7 175% के आसपास की बोरोइंग है जो कि यहाँ पर दिख रही है और बोरोइंग लगातार बढ़ रही है, जो कि अच्छी बात नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर यहाँ पर बोरोइंग बढ़ेगी तो यहाँ पर ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पर आप देखेंगे इंटरेस्ट में यहाँ पर ज़्यादा देती हुई नजर आएगी, जिससे यहाँ पर प्रॉफिट में भी इफेक्ट आता हुआ दिखाई देगा। बट स्टिल बोरोइंग का कभी ना कभी यहाँ पर फायदा भी उठा सकती है, depend on the company management और बिजनेस मॉडल, वो सब चीज़ पर डिपेंड करता है। कैश फ्लो थोड़े से नेगेटिव है, बट प्रमोटर्स की होल्डिंग 73.11% की अच्छी बात है। एफ आईज है 2% के, डी I as है 9.8% के और पब्लिक के पास लगभग 14% की हिस्सेदारी है। क्या बाइंग सेलिंग हो रही है वो भी यहाँ पर देख सकते हैं, तो यहाँ पर पता चलेगा आपको। 6 मार्च 2024 को आर जी चंद्रमोहन ने यहाँ पर लगभग 1 लाख शेयर यहाँ पर खरीदे। इसके अलावा यहाँ पर इन्हीं नहीं आर जी चंद्र चंद्रमोहन ने यहाँ पर राइट इशू में अप्लाई किया था, तब यहाँ पर फोर्टी, फिफ्टी फोर पर लाख शेयर यहाँ पर लगभग मिलते हुए नजर आए थे। तो मतलब ये जो है यहाँ पर ये ये अच्छा खासा बुलिश है इस पर्टिकुलर शेयर पे, तो यहाँ पर आप जाके एक बार देख सकते हो अपने हिसाब से। बात करते हैं यहाँ पर कंपनी के चार्ट की, कि चार्ट क्या कह रहा है। बट उससे पहले हमेशा की तरह रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को सीखने पे ध्यान देना है। वीडियोस को जाके देखिए, आपको सीखने को मिलेगा। यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं। इसके अलावा यहाँ पर इन नंबरों पर नोट करके सेव कर लीजिए बेसिक्स टू एडवांस हमारा कोर्स, और साथ में काम भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, हेडसन एग्रो की हम बात कर रहे हैं। हेडसन एग्रो में अगर हम देखें तो आज देखिए अच्छा खासा तेजी हुई। जब इससे पहले कंपनी, जैसे मैंने दिखाया था कि कंपनी के रिजल्ट काफ़ी अच्छे हैं, तो रिजल्ट आते हैं तो मोस्टली क्या होती है, एक जंप होती है, तो वो ही जंप यहाँ पर होती हुई नजर आई, ठीक है। और बट उसके बाद धीरे धीरे यहाँ पर आप देख सकते हैं शेयर फिजल आउट हुआ और नीचे आता हुआ दिखाई दिया और आज लगभग ग्यारह परसेंट की तेजी यहाँ पर दिखाई दी है। तो क्या ये ग्यारह परसेंट की तेजी सही है, क्या हमें लेना चाहिए? तो सबसे पहली बात तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर और खुद की आपको क्या करनी है, स्टडी करनी है, ठीक है। तो हम यहाँ पर थोड़ा लेवल से रिलेटेड बातें करेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये शेयर अभी पॉजिटिव दिखाई देता है, एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के लगभग ग्यारह सौ पिचासी रुपये का, सॉरी एक हज़ार पिचासी रुपये का एक स्टॉप लॉस लगा के काम कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखिए जैसे ये शेयर ग्यारह सौ साठ रुपये या फिर ग्यारह सौ बासठ तिरसठ पे एक एंट्री बनेगी और ग्यारह सौ, यहाँ पर हम बात करें पचपन छप्पन रुपये का एक स्टॉप लॉस बनेगा। और जैसे ये शेयर वहाँ से निकलेगा तो आपको समझ में आएगा कि ये शेयर धीरे धीरे करके यहाँ पर सबसे पहले ग्यारह सौ पचानवे, फिर बारह सौ और फिर यहाँ पर आपको समझ में आएगा चौदह सौ पचपन, चौदह सौ नब्बे रुपये की यहाँ पर जर्नी तय करता हुआ नजर आएगा, जो कि लगभग लगभग अच्छे खासे तीस परसेंट के आसपास बनते हुए दिखाई देते हैं। बट यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आए शेयर, ओके, और मुझे क्या नजर आता है, या तो अभी तुरंत निकल जाएगा, निकला तो ठीक है, अदरवाइज ये कंसोलिडेट करके बीच में एक डेढ़ महीने बाद यहाँ पर निकलेगा, जैसे ही मार्केट भागेगी ये भी भागेगा और अच्छा खासा पैसा बनाता हुआ दिखाई दे सकता है। बट अपने फाइनेंशियल एडवाइजर और खुद की स्टडी करना है। लॉन्ग टर्म अच्छा है ये शेयर, आप देख सकते हैं, बट अभी 93 का पी है, यहाँ पर रिस्क लेना थोड़ा सा सही नहीं रहेगा। लॉन्ग टर्म के विजन से वो सब चीज़ों को आपको थोड़ा सा एनालाइज करना है और उसके हिसाब से आपको क्या करना है देखना है। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। वीडियो अच्छी लगे लाइक COMMENT SHARE, चैनल को SUBSCRIBE करना है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, नंबरों को नोट करके साथ में काम कर सकते हो और हमारे चैनल को क्या कर सकते हो, SUBSCRIBE कर सकते हो। Thank you so much, God bless.